नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र। दोस्तों, सामने आप यह देख पा रहे हैं, ये गुड़हल का प्लांट रखा हुआ है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, जो इस पर छोटे छोटे फूल आए हुए हैं और कुछ यहाँ पर बड्स भी। तो दोस्तों, मैं इसी टॉपिक पर आपसे बात करने वाला हूँ, क्योंकि के पौधे पर सर्दियों में कुछ पौधों पर फूल भी नहीं आ रहे हैं और कुछ फूल आ भी रहे हैं तो वो छोटे, उनका साइज़ छोटा है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, फूलों का साइज़ इसलिए छोटा होता है कि पौधे को सही मात्रा में से धूप नहीं मिल पाती है। तो यदि आपने भी लगाए हुए हैं छोटे छोटे पौधे तो आप उन्हें धूप में रखें। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये मैंने धूप में ही रखा हुआ है। पौधे पर फूल नहीं आ रहे हैं सर्दियों में तो वह किस प्रकार से आएंगे? तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको सही जानकारी मिल पाएगी। तो दोस्तों, यहाँ पर आप जैसे कि देख पा रहे हैं, इस पॉट की जो सॉइल मीडिया है वो काफ़ी नमी है। आप ब्रूवरी भी रख सकते हैं। मैं देखिए आप लोगों को बता दूं, मैं इसमें सुबह शाम ही पानी डालता हूं, तभी ये मेरी जो सॉइल मीडिया है उसमें नमी है। आप ब्रूवरी रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं। तो चलिए, यहाँ पर मैं आप लोगों को और बताना चाहूँगा, जो छोटी ब्रांचेस निकली हुई हैं पौधे पर, उस उन सभी में देखिए आप फूल भी देख पा रहे होंगे और छोटे छोटे बड्स भी। फिर भी फूलों का साइज़ छोटा है। और दोस्तों, कुछ ऐसा भी होता है कि आपने पौधे की आ, कटिंग नहीं की तो भी अब पौधे का जो फूल है वो छोटे छोटे आने लगते हैं। ज़्यादा फूल निकलेंगे तो छोटे आएंगे। तो हमें समय समय पर पौधे की अच्छी तरीके से कटिंग करनी चाहिए और उसमें सुबह शाम आपको भी आप पानी लगाएं पौधे में तो सुबह शाम ही लगाएं। तो मैं ऐसा ही करता हूं अपने पौधे के साथ, तभी मेरे पौधे पर काफ़ी बड्स आए हुए हैं। फिर भी देखिए पौधे का जो फूल हैं वो छोटे हैं, तो किस प्रकार से वह बड़े हो सकते हैं और ग्रोथ नई नई आने लगेगी। तो वही मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। तो दोस्तों, चैनल नया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना आप बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए मैं इसकी शुरुआत किए देता हूँ कि इसमें कौन कौन से fertilizer हमें देने होंगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहला काम हमें करना है अपने गमले में। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं इसकी अच्छे से इसकी गुड़ाई करूँगा। करीबन एक एक इंच आपको पॉट की गुड़ाई करनी है। जैसे आप हमारे पॉट की देख पा रहे हैं, करीबन एक एक इंच इसकी मैं गुड़ाई करूँगा। दोस्तों, गुड़ाई करते समय आपको सावधानी से गुड़ाई करनी है।
आपको बीच में गुड़ाई नहीं करनी है, जो इसकी जो साइडों में आप अच्छी तरीके से गुड़ाई करते रहिएगा। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे मैं इसकी अच्छे से गुड़ाई कर रहा हूँ। एक एक इंच हम गुड़ाई करेंगे पौधे की और ध्यान रखेंगे उसकी जो रूट्स हैं वो कट ना पाएँ। तो देखिए मैंने अच्छे तरीके से इसकी गुड़ाई कर दी है। इसके बाद में जो इसकी जो सॉइल है, सॉइल काफ़ी अच्छी सॉइल है इसकी, देख सकते हैं आप। हाँ तो इस सॉइल को मैं बाहर निकाल लूँगा। यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप, इस सॉइल को मैं बाहर निकालूँगा और इसे मैं धूप में ही रखूँगा। तो चलिए मैं इस सॉइल को बाहर निकाले लेता हूँ, ताकि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इसमें जो कुछ रूट्स हैं वो रूट्स बिल्कुल कटी नहीं हैं। जो साइडों में रूट्स आती हैं वो एक रूट कट भी जाए तो कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। तो जैसे कि देख पा रहे हैं मैंने करीबन एक एक इंच इसकी गुड़ाई अच्छे से कर ली है। इसकी जो मिट्टी है मैं उसे धूप में ही रखूँगा ताकि उसमें करीबन आधे घंटे की धूप लगेगी, तभी अच्छी तरीके से वो मिट्टी है वो बन पाएगी। तो जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं रूट्स अलग आपको नज़र आ रही होंगी। बीच में मैंने जो प्लांट की सॉइल है उसे मैं अच्छी तरीके से आ, मिक्स करूँगा हल्के हाथ से। इसे मैं फैलाई देता हूँ ताकि अच्छी तरीके से इसमें धूप के कट जा सकें। तो मैं करीबन इसे आधे घंटे ऐसे ही रहने दूँगा ताकि इसमें धूप के कट जाएंगे तो ये सॉइल बनकर तैयार हो जाएगी अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इसमें मैंने vermi composed और कुछ गोबर desi khad मिलाया हुआ है। तो देखिए मैं आप लोगों को बता दूं जो यहाँ पर इसमें vermi composed और गोबर desi khad मैंने तीस तीस ग्राम लिया हुआ है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये टी ली हुई है मैंने, यानी यू चाय की पत्ती ली है। ये आप ये मैंने यू चाय की पत्ती ली है, तो इसके अंदर मैं इसे डाल लूँगा। यहाँ पर फिर भी मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा इस तरीके की देखिए हो जाती है जब यूज हो जाती है। तो इसके बाद में चलिए मैं इसे इसमें मिला लूँगा अच्छी तरीके से। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस जो vermi composed और गोबर desi khad डला हुआ है और उसमें टी डली हुई है यानी चाय की पत्ती, तो इसे मैं मिक्स किए लेता हूँ जल्दी से ताकि अच्छी तरीके से जो हमारा जो fertilizer है बनकर तैयार हो जाए। तो यहाँ यहाँ पर आप जैसे कि देख पा रहे हैं ये मिलकर तैयार हो चुका है, बिल्कुल एक एक बारीक से नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर ये मैंने मस्टर्ड केक fertilizer लिया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर चलते हैं देखिए प्लांट के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो मैंने आधे घंटे पहले इस पौधे की गुड़ाई की थी, तो उसी में मैं इसे अच्छी तरीके से डाल दूंगा, चारों तरफ फैला दूंगा। तो चलिए मैं इसे फिर फैलाई देता हूँ।
डाल, डालते समय हम लोगों को एक सावधानी रखनी होगी, जो इसमें fertilizer हमने दिया है उसे हम अच्छी तरीके से पौधे के अंदर मिक्स करेंगे, जो पॉट के अंदर। तो मैं इसे मिक्स किए देता हूँ। इसके बाद में दोस्तों जो इसकी हमारी जो सॉइल है, यानी मिट्टी से भी हम अच्छी तरीके से इस पर डालेंगे। क्यों मिट्टी इसलिए हम ऊपर से डालेंगे क्योंकि जो हमने fertilizer इसमें दिए हैं वो जब इसमें हम पानी डालें तो उससे बाहर ना निकल पाए। तो जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा, मैंने अच्छी तरीके से fertilizer डाल दिया। इसके बाद में मैं मिट्टी को डाले देता हूँ। तो चलिए मैं जल्दी से इसे डाले देता हूँ ताकि अच्छी तरीके से ये बन जाए। तो देख सकते हैं आप, मैंने अच्छी तरीके से इसमें डाल दिया है। बाद में मैं अच्छे से इसे हल्के हाथ से इसको मैं जो सॉइल है इसको दाबूंगा मैं, ताकि जब हम पानी डालते समय जो हमारे fertilizer दिए हैं वो ना निकल पाएँ ऊपर की तरफ, क्योंकि अंदर रहेंगे तो जो इनकी रूट्स हैं वो जल्दी से पकड़ करेंगी और पौधे को हरा भरा बनाएंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैंने मस्टर्ड केकर fertilizer लिया हुआ है, तो मैं इसे ही डालूँगा अच्छी तरीके से। इसे डालने के बाद में आप करीबन इसे 200 ग्राम के करीब डाल सकते हैं। तो मैंने 200 ग्राम के करीब ही लिया हुआ है। दोस्तों इसमें मैंने fertilizer डाल दिया है। दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। यदि आपके मन में कोई क्वेरी या कोई सवाल है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों के जवाब दिए जाएंगे। Thank you.